Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सातवें चरण से संबंधित है, सिर्फ और सिर्फ सातवें चरण से संबंधित है। जब से नियमावली 2023 जारी हुआ तभी से इसका विरोध होना शुरू हो गया। वजह क्या है? इतने बेसब्री से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे कि कब आएगा नियमावली, कब आएगा नियमावली, और जब नियमावली आया तभी इसका विरोध होना शुरू हो गया। वजह क्या है, क्या कारण है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। इसके साथ ही ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि विरोध हो रहा है तो ये गलत हो रहा है या सही हो रहा है, वास्तविकता क्या है, बिना किसी का पक्ष लिए हुए निष्पक्ष तरीके से उस पर चर्चा करेंगे। हो सकता है आपको बुरा लगे तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताने की कोशिश कीजिएगा। साथ में ये भी चर्चा करने की कोशिश करेंगे किन्हें फायदा हो रहा है, कौन उसे सपोर्ट कर रहे हैं, इस पर भी चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। तो सारी बातों की चर्चा करेंगे। स्टार्टिंग से चलते हैं, ये बात उठता कहाँ से है? तो एस्टेट 2019 का एग्जाम हुआ, एस्टेट को ही लेके चलते 2019 का नोटिफिकेशन हुआ, आया, एग्जाम हुआ। एग्जाम होने के बाद बच्चे इंतजार करने लगे, लेकिन उस स्टेट का परीक्षा रद्द हो जाता है। फिर स्टेट का एग्जाम होता है, फिर रद्द होता है। इस तरीके से 3 से 4 बार कोई अभ्यर्थी परीक्षा देता है एक, और लास्ट बार एग्जाम किसी तरीके से सफल हो जाता है और उसका कुछ दिनों बाद रिजल्ट आता है। सभी अभ्यर्थी खुश हो जाते हैं, कुछ सब्जेक्ट को छोड़ के रिजल्ट आता है। ध्यान से समझिएगा, कुछ सब्जेक्ट को छोड़ के रिजल्ट आता है, सभी अभ्यर्थी खुश हो जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि सभी का जॉब वगैरह हो जाएगा। अब यहाँ पे सभी अभ्यर्थी खुश हो जाते हैं कि उनका रिजल्ट आ गया है, उन्हें जॉब मिल जाएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन जो आया था इस तरीके से आया था कि जितना रिक्ति रिक्ति दिखा के आया था नोटिफिकेशन उस समय। अभी भी विज्ञप्ति होगा, आपने देखा होगा बिहार बोर्ड का विज्ञप्ति होगा, उसमें ध्यान से देखिएगा तो सीट वगैरह के साथ था। तो सभी खुश हो जाते हैं अभ्यर्थी और अपने घर पे मिठाई खिलाते हैं कि अब हमें जॉब मिल जाएगा, जब भी मतलब बहाली स्टार्ट होगा जॉब मिल जाएगा। उसके बाद फिर कुछ सब्जेक्ट और बचते हैं, उसका भी रिजल्ट आता है। अब उस रिजल्ट को देखने के बाद ये देखा जाता है कि इनकी संख्या ज़्यादा है। अभ्यर्थी भयभीत, सारे लोग भयभीत, वजह क्या है? तो इसको बिना कुछ किए, बिना इधर उधर किए सभी को मतलब मेरिट नॉन मेरिट का सर्टिफिकेट तो बाद में दिए, लेकिन सभी को क्वालिफाई कह दिया जाता है एक लेटर निकाल के। अभ्यर्थी कुछ उदास थे, कुछ नाराज थे, कुछ विरोध कर रहे थे, लेकिन सभी अभ्यर्थी इकट्ठा थे कि चलो बहाली हो जाएगा, नौकरी हो जाएगी, कुछ ना कुछ दिनों बाद नौकरी हो जाएगी। 19 से ये परीक्षा चलते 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 आ गया 2023 में। सभी को पता चल गया कि कभी ना कभी वैकेंसी आएगा और नौकरी हो जाएगी। उसी समय कहा गया कि सातवां चरण में बहाली या स्टेट 2019 वाले अभ्यर्थी शामिल होंगे, क्योंकि उस समय चल रहा था छठा चरण, उसमें इन्हें बहाली का मौका नहीं दिया गया क्योंकि आवेदन इनका नहीं लिया गया, जबकि उसके बाद भी आवेदन लिया गया है।
लेकिन ये लोग आवेदन नहीं कर पाए क्योंकि 2011 वाले अभ्यर्थियों को मौका दिया गया था। वो बहाली इधर जाके समाप्त हुई हुई है और बताया गया कि सातवां चरण का जब बहाली होगा तो वो नए नियमावली के साथ होगा। नए नियमावली का इंतजार करने लगे, बेसब्री से इंतजार करने लगे, इसके लिए बहुत कुछ किए, ट्विटर अभियान, सारा अभियान चलाने लगे। जब नया नियमावली आया कल 10 अप्रैल 2023 को नया नियमावली आता है और उसमें ये बताया जाता है कि अब जो एग्जाम होगा वो, अब जो बहाली होगी वो एक एग्जाम बेस होगा, यानी एक एग्जाम लिया जाएगा। अभी मतलब कहा नहीं गया है, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो लिखा गया है बीपीएससी के तरफ से, इसीलिए हमने इस इमेज को भी रखा है। बीपीएससी के तरफ से एक परीक्षा ली जाएगी, उसको पास करिएगा तब आप शिक्षक बनिएगा और राजकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। ये है पूरा मामला। अब विरोध होना शुरू हो गया कि चार एग्जाम देके आए हैं फिर से, और फिर से एक और एग्जाम क्यों दें हम। उसमें तो आप विज्ञाप विज्ञापित किए थे पूरा विज्ञापन वगैरह के साथ कि आपकी बहाली हो जाएगी, ये सर्टिफिकेट बटेगा, ये होगा, वो होगा, सारा चीज़ आपने किया था। तो फिर एक और एग्जाम क्यों? उसी समय आप बता दिए होते कि पूरा तैयारी में लगे हुए रहते, इस समय ऐसा क्यों? ये पहला प्रश्न बनता है। दूसरा प्रश्न यहाँ बनता है कि मेरिट नॉन मेरिट का चर्चा हमेशा से होता रहा है, तो क्या फायदा मिलेगा जो टॉप लिस्टेड में थे, जो मेरिट में आए थे बच्चे, जो सर्टिफिकेट मिला हुआ है उस पर आज भी क्रम संख्या लिखा हुआ मेरिट का, तो उन्हें क्या फायदा मिलेगा? इसका जवाब तो देना चाहिए। मैं पक्ष, ऐसा नहीं है कि मैं मेरिट का पक्ष रख रहा हूं ना या नॉन मेरिट का, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि 60-40 का जब रेशियो जब चल रहा था, जाहिर सी बात उन्हें फायदा मिला था। हमने बोला भी था उस समय कि कुछ ना कुछ उन्हें मिलना चाहिए, मिल रहा है, चलिए ठीक है, ये चीज़ यहाँ तक बात आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चलिए, आपने बात कर दिया कि वो सारी चीज़ हटाइए, हम बीपीएससी से परीक्षा लेंगे। हम यहाँ पे ये नहीं कहेंगे कि एग्जाम रद्द होगा, चाहिए होगा, वो होगा, ऐसा एग्जाम होता वो अलग चीज़ है। एक चीज़ यहाँ पे एक और प्रश्न बनता है, अगर ऐसा ही होता तो पहले से पता होता कि कोई अभ्यर्थी क्यों इंट्रेंस एग्जाम देके बीएड करता, क्यों सीटेट या एसटेट या कोई आर टेट दे के एग्जाम दे के फिर से इंतजार करता। क्या उस अभ्यर्थी का कोई मोरल नहीं है, कोई अपना कोई मोरल नहीं है जो मिठाई बांटता है एस्टेट का रिजल्ट आ जाने के बाद कि मेरा जॉब हो जाएगा, और एकाएक झटका लगे कि नहीं एक और परीक्षा आपका बाकी है, एकाएक आपको बताया जाए कि एक और परीक्षा आपका बाकी है, उस परीक्षा को दीजिएगा तब आपको जॉब लगे। पहले से बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं जिसे आप देखेंगे तो जिसमें लिखा गया है, जिसमें बताया गया है कि अब आपको जितने पास हुए हैं उन्हें जॉब मिल जाएगा। तो फिर नया चीज क्यों? अब यहां पे कुछ अभ्यर्थी कहेंगे कि सर आप क्यों कह रहे हैं ऐसा, जिस घर में पहले से बच गया हो कि आपको जॉब मिल जाएगा, नौकरी मिल जाएगी, आप एस्टेट पास हो गए और मिठाई बगल में खिला दिए हो, अब पता चला कि जहां थे 2019 में फिर वहीं पहुंच गए, फिर से वही हैं हम जहाँ 2019 में थे। 20, 21, 22, 23, चार साल क्या हुआ, कुछ समझ में आया? कोई क्यों सपोर्ट कर रहा है ये भी जानना चाहेंगे ना, कोई क्यों सपोर्ट कर रहा है। जिसके आज मुझे व्हाट्सएप पे पर्सनल मैसेज भी आए हैं, कह रहे कि आप सर टीचर हैं, पटना में होना चाहिए था, पढ़ाते हैं आप। समझ जाइए क्या कहा जा रहा है। अंदर अंदर इंसानियत है, जो भी होता है खुल के बोलते हैं। इंसान है हम भी, आप भी इंसान हैं। अरे जो बच्चा इंतजार कर रहा था, फोन करके रोता है, वो खून के आंसू एक तरह से रोता है, क्या जवाब दें? हमने भी कहा था बहुत सारे वीडियोस में कि जॉब लग जाएगा। जब रोता है ना तो दिल दहल जाता है कि फिर से परीक्षा देना होगा। कितने आज तक हमने उससे नहीं कहा था। कभी सोचिएगा कि बगल वाले को उन्होंने कहा था कि अब नौकरी लग जाएगी, मिठाई उन्होंने खिला दिया, क्योंकि ऐसा स्टेटमेंट मेरे तरफ से नहीं जारी हुआ था, गवर्नमेंट की तरफ से। और एकाएक पता चले कि जहाँ हम थे वहीं हैं, और वो भी बीपीएससी की तरफ से एग्ज़ाम देना। अरे बीपीएससी देना होता, बीपीएससी से पास करना होता तो और बचे हुए बीपीएससी से बहुत कुछ बनने के लिए होता है, उन पदों पे ना जाते हम, उसकी तैयारी करते तो वो बनते हैं। टीचर क्यों बनते हैं? जिस तरीके से दर्द में वो रोता है, कभी सुनिएगा, खून के आंसू, इतिहास भी गवाह है, जो खून के आंसू जब रोने लगते हैं उनका इतिहास बदल गया है, जो रुलाते हैं उनका इतिहास बदल गया है। बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ प्रश्न भी है, प्रश्न हम छोड़ रहे हैं। हम जानते हैं कि किसे फ़ायदा होगा, ये हम बता रहे थे कि किसे फ़ायदा होगा, किन की दुकानें चलने लगी। अरे इंसानियत है ना, स्वार्थ है ना अंदर, इसीलिए अभ्यर्थी को हम बताते हैं कि हमेशा एकजुटता बनाए रखें और हर किसी से मदद नहीं लेना चाहिए। अगर हम एक संस्था चलाते हैं, अगर हम आपको पढ़ाने के लिए संस्था चलाते हैं ना, तो हम कुछ खोल के रखे हैं, उसमें पैसा दीजिए आइए, तो वही हम काम करेंगे जिससे फ़ायदा हो। जाइए उनके पास, लीजिए हेल्प, लीजिए हेल्प और मिलेगा यही हेल्प आपको। अगर हम एक कोचिंग खोल के रखे हैं, जैसे Hindi Club पे राज सर पढ़ाते हैं, तो हम क्या करेंगे? अगर मेरे अंदर इंसान, हम कहेंगे अरे बीपीएससी है, एग्जाम निकल जाएगा तुम्हारा, पढ़ो ना, बीस हज़ार, दस हज़ार, पाँच हज़ार फीस है, अरे इस नौकरी के बाद तुम्हारा जॉब है, निकलेगा क्यों नहीं? कहेंगे आओ पढ़ो। और यहाँ पे कहा जाता है तीन, एक और बात यहाँ पे जोड़ा गया है, पढ़ो, इससे क्या होगा, किसको बेनिफिट होगा? मुझे बेनिफिट होगा क्योंकि हमने कोचिंग खोल रखा है और यहाँ पे पढ़ाएंगे। अभ्यर्थियों को क्या क्या हो रहा है, उनका कोई अपना मोरल नहीं, उनके पास कोई अपना इंसानियत नहीं है। रो रहे हैं, बिलख रहे हैं कि अब नौकरी मिल जाता है, लेकिन तीन सालों से इंतजार कर रहे हैं, चार सालों से इंतजार कर रहे हैं कि मिल जाएगा, मिल जाएगा, निमाली आएगा, बहाली स्टार्ट हो जाएगा, नौकरी मिल जाएगा, लेकिन 2019 में जहाँ आते वहीं पहुँच गए।
दूसरा, चलिए प्रश्न की चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न ये है, इसमें लिखा गया है, नियमावली पढ़िएगा तो इसमें मेरे ख्याल से लिखा गया हो चाहे नहीं लिखा गया हो, लेकिन उसमें नियमावली में स्पष्ट तरीके से लिखा गया है अभ्यर्थी को तीन बार मात्र परीक्षा देना होगा। तीन बार की चर्चा है, तीन बार चर्चा, तीन बार एग्जाम के, मैं दिखा भी देता हूं, ठीक रहेगा। कहाँ है ये, तो यहाँ देखेंगे तो ये सात नंबर वाले में, और सात नंबर वाले में ये वाला कॉलम पढ़िएगा, छः नंबर, कोई अभ्यर्थी इस नियमावली के अंतर्गत अधिकतम तीन बार परीक्षा में भाग ले सकेगा। तीन बार, अधिकतम कितने बार? तीन बार। बीटेट और सीटेट का जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम रहेगा, और इस परीक्षा में मात्र तीन बार, अधिकतम तीन बार भाग लेगा। जिसका एज सीमा समाप्त हो रहा है, समाप्त के कगार पे है, अब वो कुछ नहीं बन सकेगा। सीटेट बीटेट का लाइफ टाइम का जो सर्टिफिकेट उसके पास है, किस काम का रह जाएगा? क्यों लाइफ टाइम रखे आ जाएगा? क्या उत्तर है इसका? सीटेट बीटेट का जो सर्टिफिकेट है वो किस काम का? क्यों लाइफ टाइम? क्यों लाइफ टाइम? प्रश्न बनता है, क्यों लाइफ टाइम? ये तीन बार क्यों? वजह क्या है? यानी गुनाह कर दिया बीएड करके, सीटेट पास करके या एसटेट पास करके तीन बार? एक प्रश्न ये बनता है, तीन बार क्यों? कहाँ है ऐसा? दूसरा प्रश्न, पहला प्रश्न ये कि तीन बार क्यों, और सीटेट बीटेट का सर्टिफिकेट फिर लाइफ टाइम क्यों? अगर तीन ही बार वो लाइफ टाइम क्यों? क्या करेगा उसका, अचार डालेगा? दूसरा प्रश्न कि अगर तीन बार कोई अभ्यर्थी इस परीक्षा को देता है और वो बाहर हो जाता है, तो वो नियोजित शिक्षक, नियोजित या नियमित शिक्षक नहीं बन पाएगा। जाहिर सी बात है, परीक्षा में पास नहीं होगा तो वो कुछ कोई शिक्षक नहीं बन पाएगा। लेकिन अगर कोई नियोजित शिक्षक इस परीक्षा को देता है तो फिर से वो क्या रह सकता है? नियोजित शिक्षक रह सकता है। ये इस वाले इमेज में आपने देखा होगा, इस वाले इमेज में आपने देखा होगा, एक सेकंड, जब इमेज हम दिखा रहे थे तो यहाँ पे आप देखेंगे तीन बार मौका के बाद भी सफल नहीं होने के बिना राजकर्मी का दर्जा पाए सेवानिवृत्त हो जाएंगे, यानी वो शिक्षक रह पाएंगे, नियोजित शिक्षक वो रह पाएंगे। लेकिन जो ये अभ्यर्थी हैं उनका क्या? यानी एक ही परीक्षा पास करके दो अभ्यर्थी हैं, एक अभ्यर्थी वो जो शिक्षक बन गए हैं, एक अभ्यर्थी वो जो रोड पे हैं, उन्हें कुछ नहीं मिला, और जो शिक्षक हैं वो शिक्षक रह गए।
क्यों? दो इंसानों में भेदभाव क्यों? क्या वो पहले कर लें इसलिए? ये बाद में आए इसलिए? क्या वे इससे पहले जानते थे इन सारी चीज़ों को? अरे सातवां चरण आपको कर देना चाहिए था, इसके बाद जो करना चाहिए था वो करते। वजह यही है विरोध होने का। निष्पक्ष तरीके से हमने कोशिश किया रखने का। हम जानते हैं कि आप होंगे कहीं सेंटर खोल के और आप चाहते होंगे कि हो, हम भी नहीं डरते हैं। जिस तरीके से अभ्यर्थी कह रहे हैं, जिस तरीके से मुझे नहीं बोलना था, लेकिन सारे चीज़ें से आप आप क्या कहेंगे कि ये क्यों डाल रहा है? अरे अभ्यर्थी कर रहा है सारा चीज़ तो क्यों नहीं दिखाएंगे हम? यहाँ दुकान खोल के हम नहीं बैठे हैं, स्वार्थ की भावना नहीं है हमारे अंदर, क्योंकि खून का आंसू कोई रोता है ना, जो दर्द से, अंदर के दर्द से जो कराता है ना, उसका लगता है सबको। कितना कमा के ज़िंदगी में, इस ज़िंदगी एक दिन की ज़िंदगी, आज जा रहे हैं कल कुछ हो जाएगा, परसों जा रहे हैं परसों कुछ हो जाएगा, वहीं से चले जाएंगे, जैसे हैं वैसे ही, खाली हाथ आए खाली हाथ जाएंगे, चिंता मत कीजिए। लेकिन अगर यहाँ कष्ट दे रहे हैं ना, तो कष्ट तो यहीं से भुगत के जाना है आपको। और जो बीच में ये सारे चीज़ कर रहे हैं ना, दुनिया दुनिया बहुत बड़ी है, ज़िंदगी भी बहुत बड़ा है, ये मत सोचिए कि हम इधर से उधर चले जाएंगे, भुगतना तो है। तो देखा जाए तो प्रश्न आपका तीन चार हम छोड़ के चले जाते हैं, किसी के पास उत्तर है तो ज़रूर दीजिएगा। अगर मेरिट में बच्चे जो आए थे, जो टॉप लिस्टेड थे, उन्हें क्या फ़ायदा हो रहा है? क्योंकि हमने पहले से भी कहा है कि उन्हें कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। तो पहला मेरिट में जो थे उन्हें क्या फ़ायदा हो रहा है? और तीन बार ही केवल एग्जाम क्यों? और तीन बार में अगर नियोजित जो शिक्षक हैं वो शिक्षक रह जाएंगे और ये अभ्यर्थी कहाँ जाएंगे? तो ये दो तरह का व्यवहार क्यों? चार सालों से इंतजार कर रहे थे और एकाएक ये नियम क्यों? तो ये दो तीन सवाल है जिसका जवाब हम चाहेंगे कि अगर आपके पास हो तो ज़रूर दें। और इसी वजह से विरोध भी हो रहा है, एकाएक ये रख दिए इसलिए वजह से। अगर इन्हें करना ही था तो सातवां चरण कर देते, अगर इन्हें करना है, जो करना है वो कीजिए, सातवां चरण इन्हें कर देना चाहिए। इन्हें राज्यकर्मी का दर्जा, देखिए नियम में बदलाव ये होना चाहिए कि तीन बार या चार बार जितना बार करें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन बहाली जिस तरीके से कर रहे थे वो सातवां चरण इन्हें पहले शिक्षा मंत्री का भी बयान देखिएगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा, कोई परीक्षा नहीं होने जा रहा है, ये पहले से कहा गया है और लाइव भी है, देखिएगा तो पुराने वीडियोस में आपको देखने को मिल जाएगा, चाहे पेपर के कटिंग में हमने पढ़ा है इसको, नहीं तो पेपर के कटिंग में जरूर मिल जाएगा ये लिखा हुआ।
तो अगर ऐसा है कि ये चीज़ नहीं होने जा रहा है, तो जब ये चीज़ नहीं होने जा रहा है तो एकाएक क्यों लेके आए इसको? अगर नहीं लेके आते तो सातवां चरण अपना कर लेते, और उस समय ये भी चर्चा चलता कि सातवां चरण के बाद ये सारी चीज़ प्रक्रिया होता। तो ये हो जाता कि एक जो बहाली प्रक्रिया जो अभ्यर्थी चार सालों से इंतजार कर रहे हैं, जिन्होंने अपने घर पे मिठाई वगैरह खिला दिया है कि हमें नौकरी हो जाएगा, तो उनका तो कार्य कर देना चाहिए, वो चले जाते हैं। और इन्हें जब राजकर्मी का दर्जा चाहिए तो वो बीपीएससी वगैरह जितना जो एग्जाम लेना है वो एग्जाम आप लेते रहते हैं, क्योंकि बराबर तो हो जाते हैं। उसके बाद आप पहले से इसी समय से कह देते कि इसके बाद जो भी होगा बहाली वो इस तरीके से होगा, क्योंकि इन लोगों का दिल तो नहीं टूटता। अब रही बात परीक्षा की, रही बात एग्जाम की, लीजिए लीजिए, लेकिन जो चीज़ जो बातें कहना था वो हम कह चुके हैं। एक तो तीन वाला और दूसरा ये अभ्यर्थी उसके बाद कहाँ जाएंगे खुद ही सोच लीजिएगा, क्योंकि लगे हुए थे इतना चार साल इधर बर्बाद हुआ है। अगर तीन साल में बीपीएससी अब कैसा एग्जाम लेता है, क्या पैटर्न होता है, वो तो मुझे भी नहीं मालूम, क्योंकि हमने कभी बीपीएससी के बारे में सोचा भी नहीं है, ना ही कभी हमने ये चलाया है, क्योंकि ये सीटेट अलग होता है, एस्टेट अलग होता है, वो चीज़ हमने पढ़ाया भी है, वो चीज़ हम जानते भी हैं। और ना ही कभी प्रधान शिक्षक वगैरह का हमने कभी कभी आपने देखा भी हो, होगा कि प्रधान शिक्षक वगैरह जो प्रधानाध्यापक हुआ उसका हमने कभी स्टार्ट नहीं किया, क्योंकि बीपीएससी से इस बहुत पहले भी बीपीएससी के थ्रू बहाली होता था, उस पर हम ये नहीं था, क्योंकि जिस तरीके से बहाली होता था आदमी उसी को देखता था। चलिए, जो करना है, जो भी सिलेबस है, सिलेबस के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है। बहुत सारे लोग तो अभी से तैयार कर रहे होंगे सॉफ्टवेयर वगैरह कि हाँ ये डाल देते हैं, वो डाल देते हैं, ये कर देते हैं, तुरंत शुरू करना है ना। अब सारे लोगों को लग रहा होगा सातवां चरण को लेके चलना है, आ गया एग्जाम, आ गया परीक्षा, इसका बुक निकालना है, सभी लोग तैयार रहेंगे, सभी लोग लग गए होंगे, सभी को अब समझ रहे हैं कि क्या क्या होने जा रहा है। अच्छी बात है, अच्छी गवर्नमेंट, अच्छी सरकार, इसीलिए मुर्देबाद के नारे लग रहे हैं। हम नहीं कह रहे, लगा रहे हैं, हमें तो अच्छा लगा, सारा चीज़ हमें अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, जो भी होता है सब अच्छे के लिए होता है, अच्छा कीजिए। देखने वाले हम कौन होते हैं, देखने वाले हैं जो देखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बस थोड़ा सा था अंदर में जो आज निकालना था। और बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि सर पढ़ाना स्टार्ट कीजिए, बहुत सारे आ रहे हैं कि सर आप टीचर हैं तो ये करना चाहिए। हम तो डालेंगे, अब जो बच्चे करेंगे, जो बच्चे करते हैं, जो हमें अच्छा लगता है वही करते हैं। आपने देखा होगा जब मेरिट नॉन मेरिट ये सारे कहते थे, वहाँ उतना हम नहीं कहते थे, कभी नहीं कहा है हमने, क्योंकि कुछ मिल रहा है वो अच्छा चीज़ है, उतना मिल गया आपके लिए काफ़ी है। साठ चालीस जो मिल रहा था वो उतना मिल गया आपके लिए काफ़ी है, क्योंकि आपको कुछ मिल रहा है।
फिर एकाएक नया चीज़ ला देना। सबसे ज़्यादा दुख तो हमें तब लगता है कि एक झटका उस समय मिला था जब अभ्यर्थी जो पास हो गए थे मार्च में और बगल में मिठाई खिला रहे थे, फिर उन्हें झटका लगा कि नहीं नहीं, डायरेक्ट आप शिक्षक नहीं बन पाएंगे मेरिट लिस्ट में आने के बावजूद। दोबारा जब जारी हुआ मेरिट नॉन मेरिट का, उसके बाद भी मिठाई खिलाएं कि चलो शिक्षक तो बन जाएंगे किसी भी प्रयास में, एक चरण में हो दूसरे चरण में हो जाए, फिर से वहीं पहुंचा दिए। सोचिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए उम्मीद के साथ कि क्या कुछ हो सकता है। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को जो भी नियमावली आया है उस पर स्टेटमेंट जरूर देना चाहिए कि क्या कुछ हो सकता है, क्या कुछ होने की संभावना है। और गवर्नमेंट को एक तो तीन बार जो केवल एग्ज़ाम है ना उस पर तो ज़रूर ये करना चाहिए। तीन बार ही क्यों, तब सीटेट बीटेट का सर्टिफिकेट करना दो यार, तीन ही बार रहेगा वो भी, लाइफ टाइम करने की क्या ज़रूरत थी। तो कहेंगे हम नहीं किए, एनसीटी किया है, तो वो भी तो कुछ सोच के ना किया है। वो सर्टिफिकेट लाइफ टाइम धोते रहेंगे, पता चलेगा कि शिक्षक नहीं बन पाए बिहार में। एक एक एग्ज़ाम देंगे, वो फेल हो चाहे कुछ भी हो, नियोजित शिक्षक रह जाएंगे और एक तीन बार के बाद रोड पे घूमेंगे हमेशा के लिए। क्या करेंगे, कैसे, क्या कहा जाए। एक और यहाँ पे प्रश्न बनता है, प्रश्न ये है लास्ट समय जाते समय, बहुत सारे ऐसे पद हैं जैसे साइंस का प्लस टू लेवल पे जो भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये सारे जो सब्जेक्ट हैं और भी बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जहाँ पे कम क्वालिफाई हुए हैं, बहुत कम बच्चे, बहुत कम शिक्षक अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए हैं एस स्टेट, उनका क्या होगा, उनके साथ किस तरह का व्यवहार होगा? क्या और उसे कम करके जीरो करके कर देंगे क्या? एक हज़ार कितना, एक हज़ार सीट खाली रह गया है, आप देखिएगा एक बार आंकड़ा जरूर देख लीजिएगा प्लस टू का साइंस का। साइंस कहने का मतलब साइंस ही नहीं, केवल साइंस सब्जेक्ट के अंदर जो प्लस टू लेवल पे केमिस्ट्री, बायो ऐसे करके जो एग्जाम लेते हैं, केमिस्ट्री का है, फिजिक्स का है और मेरे ख्याल से और सब सब्जेक्ट में भरे हुए होंगे, लेकिन इन सारे सब्जेक्ट में ध्यान से देखिएगा, बॉटनी जूलॉजी जो भी हो, तो इन सब्जेक्ट में देखिएगा फिजिक्स में कितने सीट खाली है, केमिस्ट्री में कितने सीट खाली हैं और भी जो सब्जेक्ट है उसमें कितने सीट खाली है प्लस टू लेवल पे जो एग्जाम होता है। यानी जितना सीट था उससे कम ही रिजल्ट आया था, तो उनके साथ क्या व्यवहार कीजिएगा। थोड़ा सा लचीलापन तो आपको ज़रूर रखना चाहिए था, उससे भी कम कर दीजिएगा। यानी जो 2000 सीट भर रहा था, 3000 सीट है तो 2000 सीट भर रहा था, तो उसे भी कम करके 1500 कर दीजिएगा। किस लेवल का एग्जाम लीजिएगा, बीपीएससी अपने लेवल पे अच्छा खासा बनाता है। प्रधान प्रधानाध्यापक का देख लीजिए जो परीक्षा हुआ था, कितना सीट था, पास कितने हुए थे, चार पाँच।
फिर उन्होंने कहा कि ये निगेटिव मार्किंग नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, वही करेंगे। और इसी तरीके से तीन साल अगर निकल गए तो फिर कुछ जो पढ़ाते हैं कोचिंग वाले, उनका तो बल्ले बल्ले, बाकी जो अभ्यर्थी हैं, जो एक बड़ा समूह है, कुछ कहते नहीं बनता है। फ़िलहाल देखिए गवर्नमेंट का क्या डिसीज़न होता है, जो भी डिसीज़न है, अब अभ्यर्थी तो विरोध कर रहे हैं और हम इसमें क्या कर सकते हैं। जो भी गवर्नमेंट को करना है वो करती है। आप लोगों को जो करना है वो तो करेंगे ही। हम जानते हैं कि चौबीस पच्चीस आप लोग काउंट करके लिख रहे हैं पर्सनल मैसेज, ये सारी चीज़ कीजिएगा। सब लोग साथ है, सब लोग एकजुट रहिएगा, एक साथ रहिएगा तो बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ। एकता में बहुत बल होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फ़िलहाल जो चीज़ें था, जो प्रश्न उठ रहे थे, उन सारी चीज़ों को हमने डिस्कस करने का कोशिश किया है। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।